Hey guys, welcome to learning bio. स्वागत है आपका Learning Bio में। तो अभी तक हमने platyhelminthes के जितने भी लेक्चर थे कवर कर लिए, एंड आज जो हम लेके आए हैं वो है इनसे होने वाली डिसीज़, यानी कि अगर tapeworm हमारे बॉडी में इंटर कर रहा है तो क्या वो कुछ हार्मफुल काजेस क्रिएट कर रहा है बॉडी में हमारे। तो जब tapeworm हमारे बॉडी में हो रहा है, बॉडी में कई सारे डिसीज़ भी केस करता है। तो आज हम उसी डिसीज़ के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो एक जो डिसीज़ है Cestodiasis, जो tapeworm से होती है। तो फर्स्ट है इनका introduction. Tapeworm cause a disease name cestodiasis, यानी कि tapeworm से होने वाली जो डिसीज़ है उसे Cestodiasis बोलते हैं। एपिडेमियोलॉजी, एपिडेमियोलॉजी होता क्या है, यानी कि वो डिसीज़ कैसे अकरेंस कर रही है, माने डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, कैसे ट्रांसमिशन हो रही है एंड कैसे कंट्रोल हो रहा है, ठीक है। इसका जो इन्फेक्शन है वो ह्यूमन बॉडी में कैसे होता है। तो जब भी हम रॉ या अनकुक्ड मिल्क पॉक को लेते हैं तो उसके थ्रू हमारे बॉडी में इन्फेक्शन हो जाता है, यानी कि जिस tapeworm में सिस्टिसर्केरिया होता है इसको मिल्की पॉक कहते हैं। एंड जब हम इसे अपने अंदर लेते हैं, यानी कि ईट करते हैं, तब इसके थ्रू इन्फेक्शन हमें हो जाता है। इसलिए अगर हम देखिए रॉ लेंगे या अनकुक्ड लेंगे तो वो होना ही है, ठीक है। हमारी वो है सिम्टम की या पैथोजेनेसिस की, यानी कि जब इन्फेक्शन हो गया है, डिसीज़ हो रहा है, तब उससे क्या हमारा मतलब हमारे बॉडी में क्या सिम्टम दिख रहे हैं, ताकि हमें पता चले कि हाँ हमें डिसीज़ या इन्फेक्शन हो गया है। तो जो पहले इफ़ेक्ट हमें दिखेंगे उसको टीनियासिस बोलते हैं, एंड जो इफ़ेक्ट हमें बाद में दिखेंगे तो उसे सिस्टीसर्कोसिस बोलते हैं, यानी कि जो पहले हुआ है वो टीनियासिस है एंड लेटर वाला सिस्टीसर्कोसिस है, ठीक है। अब हम देखते हैं टीनियासिस। तो ये जो पहला मतलब कि जब इन्फेक्शन बहुत ही आ, कम है, ठीक है, यानी कि स्टार्टिंग में जब हमें इन्फेक्शन हुआ है तब उसको टीनियासिस कहते हैं। एंड इसमें क्या सिम्टम दिखते हैं, इसमें क्या होता है, एब्डोमेन पेन होता है, एनीमिया, इंडाइजेशन इंक्रीज करता है इओसिनोफिलिया सेल इन ब्लड में, ज़्यादातर सिंगल tapeworm पाया जाता है होस्ट में। एंड जब डिसीज बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती है, कॉम्प्लेक्स हो जाती है, तब इसे कहते हैं सिस्टीसर्कोसिस, जो बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, जो इंसिस्टमेंट होता है ब्लैडर वॉर्म का, वो आपका होस्ट के अंदर आ जाता है, जो कहाँ कहाँ चला जाता है, वॉलेंट्री मसल में, कार्डियक मसल्स में, लीवर में, आई में, ब्रेन में, ठीक है। तो देखिए ये अब क्या हो गया ना, बॉडी के अंदर इंटर कर गया, अब ये बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होना स्टार्ट करेगा, हर पार्ट में जाना स्टार्ट करेगा, इसलिए सीवियर हो गई है, ठीक है, कॉम्प्लिकेटेड हो गई है। और बहुत ज़्यादा जो डिलिकेटेड टिश्यू है, यानी कि जैसे लीवर हो गया, आई हो गया, अगर इन सब में पहुंच जाता है तो इसे निकालना वहाँ से बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए ये बहुत ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि हम इसे निकाल नहीं सकते, वहाँ से थोड़ा ठीक करना मुश्किल हो जाता है, इसलिए ये डेंजरस है, क्योंकि बहुत ज़्यादा केस कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। स्टार्टिंग में केस थोड़ा सा नॉर्मल था, डिसीज़ कम थी, यानी कि इन्फेक्शन का लेवल कम था, तो हम इसे क्योर कर सकते हैं। लेकिन जब कॉम्प्लिसिटी बढ़ गई है तो जो ठीक करने का जो जरिया है वो कम हो गया है, अभी थोड़ा सा लेवल लो हो गया है। थेरेपी की अगर हम बात करें तो इसमें ट्रीटमेंट हम कैसे कर सकते हैं, तो बहुत सारे एंटी हेलमिन्थिस ड्रग हैं जो इनमें यूज़ होता है। तो जैसा तो जो सबसे पहला वो है प्रेजिक्वांटिल, जो ह्यूमन tapeworm में यूज़ होता है। एंड जो नेक्स्ट है वो है एल्बिडेजोल है, जो न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस में यूज़ होने वाला एल्बिडेजोल है। एंड होता क्या है कि कभी-कभी ड्रग से भी ये ट्रीटमेंट नहीं हो पाता। इसका एक रीज़न ये है कि जब स्कॉलेक्स जो हेड है वो बहुत ज़्यादा बॉडी में पेनिट्रेट कर जाता है, ठीक है, जहाँ पे डिसीज मतलब इंटेस्टाइन में पेनिट्रेट कर जाता है स्कॉलेक्स, तो उस स्कॉलेक्स यानी हेड को निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है इंटेस्टाइन से। तब हम सर्जरी का इस्तेमाल करते हैं, यानी सर्जरी से उस स्कॉलेक्स को वहाँ से निकालते हैं, तब ड्रग्स काम नहीं आता है, ठीक है। क्योंकि अगर देखिए स्कॉलेक्स है वहाँ पे, अगर केवल स्कॉलेक्स है तो स्कॉलेक्स क्या काम करता है कि अगेन एक नया बॉडी का फॉर्म कर सकता है, यानी कि प्रोग्लॉटिड बना सकता है। अगर बॉडी में ओनली प्रोग्लॉटिड है, ठीक है, तो उसे तो हम निकाल देंगे, लेकिन अगर स्कॉलेक्स है यानी कि उसका प्लांट का सपोज एग्जांपल के तौर पर समझते हैं कि अगर प्लांट का जड़ है, जड़ ज़मीन में रह गया है, तो अगेन उस जड़ से नया प्लांट हो सकता है, भले हमने ऊपर का काट दिया हो ब्रांच, लेकिन जड़ है तो वो डिसीज़ हो जाएगा। इस तरह हम कह सकते हैं कि स्कॉलेक्स एक जड़ है, रूट के, के जैसा है, जब अगर वो है इंटेस्टाइन में तो डिसीज़ कॉज होगा। प्रिवेंशन की बात करें तो बहुत ही सिंपल सा प्रिवेंशन है कि हमें अनकुक्ड जो मीजली पॉक है उसे अवॉइड करना है, यानी कि हमें अनकुक्ड मीजली पॉक बिल्कुल भी नहीं लेना है। साथ ही साथ जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है उसकी जो फेकीज है उसे डिस्पोजल कर देना है, डिस्ट्रॉय कर देना है, ताकि इन्फेक्शन आगे ना हो पाए, ट्रांसमिशन ना हो पाए, ट्रांसपोर्ट ना हो पाए। एंड अगर डायग्नोसिस की बात करते हैं तो जो भी इन्फेक्टेड ह्यूमन है उसकी जो फेकीज है उसको हम डायग्नोस करते हैं कि अगर उसमें एक या ग्रेविड प्रोग्लॉटिड पाया जाता है तो वो, वो ह्यूमन इन्फेक्टेड है। एंड साथ ही साथ हम एक्सरे का भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे हम एक्सरे का जो अगर देखिए मसल्स टिश्यू की बात कर रहे हैं तो हम एक्सरे का यूज़ कर सकते हैं, यानी एक्सरे का यूज़ हम कैल्सिफाइड लार्वा देख सकते हैं मसल टिश्यू में। अगर देखिए हमने एक्सरे किया तो हमें कैल्सिफाई लार्वा दिख गया मसल टिश्यू में, तो हम समझ जाते हैं हाँ हमें डिसीज़ है। साथ ही साथ अगर हम ब्रेन अगर ब्रेन हो गया है तो हम सिटी सिटी स्कैन या एम एम आर आई का यूज़ करते हैं, जिससे हम ब्रेन लेजन दिख जाता है। तो इस तरह से हम डायग्नोसिस करते हैं। मीन्स टोटली हम ये कह सकते हैं कि अलग अलग बॉडी के पार्ट में वो डिसीज़ फैल रहा है तो हम अलग अलग डायग्नोसिस का यूज़ कर रहे हैं। साथ ही हम मेनी ड्रग्स का भी यूज़ कर रहे हैं। हाँ, किसी किसी में ड्रग्स यूज़फुल है, यानी कि अगर अर्ली स्टेज है, लेटेस्ट स्टेज में नहीं, तो हम वहाँ सर्जरी का यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें स्कॉलेक्स निकालना है जो मेन जड़ है डिसीज़ कॉज करने की। तो गाइस बहुत छोटा सा टॉपिक था हमारा, जिसे हमने बहुत ही शॉर्टली पढ़ा है, बेसिक एंड ताकि हमारा काम हो जाए। तो यही था आज का वीडियो। I hope video आपको पसंद आया हो और लेक्चर समझ में आया हो। तो take care and bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।